Hello friends, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ राजस्थानी कांजी वड़े की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी और चटपटे से बनते हैं। साथ ही में ये डाइजेशन के लिए भी काफ़ी अच्छे होते हैं। खास करके ये होली और दिवाली पर बनाई जाती है, क्योंकि इस समय हम चटर पटर सी चीज़ें ज़्यादा खा लेते हैं। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आएगी तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले आपने देखा होगा कि मैंने मूंग दाल और उड़द दाल को धो, अच्छी तरह से धो के साइड में रख लिया है। अब हम यहाँ पे kanji के पानी को तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हम मैंने यहाँ पे दो चम्मच पीले सरसों लिए हैं, एक चम्मच राई, दो सूखे लाल मिर्च, थोड़े से अजवाइन। इनको हम एक मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करके रख लेंगे। इन्हें ठंडा करके हम मिक्सर जार में डाल लेंगे। साथ में मिलाएँगे थोड़ी सी हल्दी, नमक, मिर्च पाउडर, काला नमक और थोड़े से हींग। इनका हम एक पाउडर तैयार कर लेंगे। अब एक कांच के बरनी में पाँच ग्लास मैंने पानी ले लिया है। साथ में मैंने मिला लिए हैं अपने पिसे हुए मसाले। खटास के लिए मैं यहाँ दो चम्मच इमली का पानी मिलाऊँगी। आप चाहें तो दही भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे काफ़ी चटपटे से बनके तैयार हो जाते हैं। अब मैं इन्हें धूप में रख लूँगी। धूप में रखने के पहले मैं इन्हें कपड़े से अच्छी तरह से ढककर, वैसे तो पारंपरिक तौर पे इसे दो से तीन दिन फर्मेंट किया जाता है धूप में रखकर, लेकिन मैं यहाँ सुबह से शाम में इस्तेमाल कर लूँगी। जब तक हमारे kanji फर्मेंट हो रहे हैं, हम अपने वड़ों की तैयारी कर लेते हैं। वड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कटोरी भीगे हुए मूंग दाल ले लिए हैं और एक कटोरी उड़द दाल और साथ में एक इंच अदरक का टुकड़ा। इनको हम मिक्सर जार में डाल फाइन सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए हमारे बैटर तैयार है। अब इन्हें हम एक खुले से बर्तन में निकाल लेंगे। बैटर में हम मिलाएँगे थोड़े से हल्दी और इन्हें हल्के हाथों से मिलाते हुए फेंट लेंगे। इन्हें हम कम से कम आठ से दस मिनट तक अच्छी तरह से फेंटेंगे। देख, आप देख सकते हैं कि आठ से दस मिनट मैंने इन्हें अच्छी तरह फेंटा और इनका टेक्सचर कितना अच्छा निकला है। काफ़ी हल्के हो गए हैं। अब इसमें हम कुछ फ्लेवर्स मिला लेते हैं। फ्लेवर्स के लिए मैंने यहाँ पे डाले हैं दो छोटे कटे हुए हरी मिर्च, धनिया पत्ते, नमक डाल रही हूँ, चुटकी भर सोडा और जीरा मिला लेंगे और इन सबको अच्छी तरह से मिलाकर दस मिनट के लिए हम साइड में रख देंगे। तब तक हम एक पानी तैयार कर लेते हैं। पानी में हम सिर्फ नमक मिलाकर इन्हें भी साइड कर लेंगे।
अब एक कढ़ाई में तेल निकाल लेंगे और इन्हें गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। हमारे तेल गर्म हो गए हैं।
अपने बड़े फ्राई कर लेते हैं। हम यहाँ पे छोटे छोटे गोल गोल से बड़े बनाकर तैयार करेंगे। इनको चारों तरफ घुमाते हुए हम हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। हमारे बड़े बन के तैयार हैं। अब इन्हें हम निकाल लेते हैं।
चलिए मैं आपको दिखाती हूँ हमारे वड़े कैसे तैयार हुए हैं। देखिए ये कितने सॉफ्ट से बने हैं। अंदर से भी देखिए हमारे वड़े एकदम रुई की तरह सॉफ्ट से बन गए हैं। अब इनको हम पानी में निकाल लेते हैं। इन्हें हम 10 से 15 मिनट तक पानी में इसी तरह से छोड़ देंगे। 10 से 15 मिनट हो गए हैं। अब इन्हें हम पानी से निकाल लेते हैं।
एक एक करके हम वड़ों को हल्के हाथों से दबाते हुए पानी निकाल लेंगे। हमें ज़्यादा जोर नहीं लगाना है, हल्के हाथों से निकालेंगे पानी।
अब इनको हम kanji में मिला लेते हैं। जब आप सर्व करना हो तभी kanji में मिलाइएगा, पहले से मिला के ना रखें।
अब अपने kanji vada में थोड़े से पुदीने में तोड़ के डाल रही हूँ, इससे इसका फ्लेवर काफ़ी बढ़ जाता है। साथ में मिला लूँगी बूंदी नमकीन वाले, अच्छी तरह से मिलाकर चलिए इनको हम सर्व कर लेते हैं। देखिए हमारे kanji कितने अच्छे बन के तैयार हुए हैं, देखने में ही कितने अच्छे लग रहे हैं। और ये आप ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। Thanks for watching.